हेलो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे डोक्टर एपीजे अब्दुलकलाम जी के बारे में जिनको हम मिसाइल मैन की नाम से भी जानते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसको जरूर लाइक कीजिए हमारे इस चैनल को सस्क्राइब कीजिए और साथ में दिया गया बैल बटन प्रेस कर दिजिए डोक्टर एपीजे अब्दुलकलाम एक परख्यात भारते विज्यानिक और भारत के ग्यारवे राष्टपती थे उन्होंने देश के कुछ सबसे मैतापुर्ण संगठनों DRDO और ISRO में कार्ये किया उन्होंने वर्ष 1990 के पोकरन द्वित्य परमानु प्रिक्षन में भी मैतापुर्ण भूमी का निभाई डोक्टर कलाम भारत के अंतरिक्ष कारेकरम और मिसाइल विकास कारेकरम के साथ भी जूड़े थे इसी कारण उन्हें मिसाइल मैन भी कहा जाता है वर्ष 2002 में कलाम भारत के राष्टपती चुने गए और पाच वर्ष की अब्दी की सेवा के बाद वेशिक्षन, लेखन और सावरजिनिक सेवा में लोट आए उन्हें भारत के सवरोच नागरिक सम्मान भारत रतन सहित कई वर्ष तिष्टित पुरोषकारों से सम्मानित किया गया प्रारंबिक जीवन अवुल पकी जैनूल अभी दिन अब्दुल कलाम का जनम 15 अक्टूबर 1931 को तमिल लाडू के रामेश्वरम में एक मुसल्मान प्रिवार में हुआ उनके पिता जैनूल अभी दिन एक नाविक थे और उनकी मातार्शी अम्माइक रहने थी उनके प्रिवार की आर्थिक स्थिती ठीक नहीं थी इसलिए उन्हें छोटी उमर से ही काम करना पड़ा अपने पिता की आर्थिक मदद के लिए बालक कलाम स्कूल के बाद समाचार पत्रवितरन का कारिय करते थे अपने स्कूल के दिनों में कलाम पढ़ाई लिखाई में समानने थे पर नई चीज सीखने के लिए हमेशा ततपर और तयार रहते थे उनके अंदर सीखने की बूख थी और वो पढ़ाई पर घंटों ध्यान देते थे उन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई रामनाथ पूरम सच वारता जे मैट्रिकुलेशन स्कूल से पूरी की और उसके बाद तिरुचिरापली के सेंट जोसेफा स्कूल कोलीज में ताकिला लिया जहाँ से उन्होंने सन 1904 में भोती विग्यान में सनात्त किया उसके बाद वर्ष 1905 में वो मदरास चले गए जहाँ से उन्होंने एरो स्पेस इंजिनियरिंग की शिक्षा ग्रहन की वर्ष 1960 में कलाम के मदरास इंस्ट्टूट ओफ टेकनोलोजी से इंजिनियरिंग के पढ़ाई पूरी की कलाम ने रक्षानू संथान और विकास संगठन DRDO में वेग्यानिक के दोर पर भरती हुए कलाम ने अपने करियर की शुरुआत भारती सेना के लिए एक छोटे हेलिकॉप्टर का डिजाइन बना कर किया DRDO में कलाम को उनके काम से संतुष्टी नहीं मिल रही थी कलाम पंडी जवारलाल नहरूर द्वारा गठिट इंडियन नेशनल कमुनिटी फोर स्पेस रिसर्च के सदसे भी थे इस दोरान उन्हें परसीद अंतरिक्षवे ग्यानिक विक्रम साराबाई के साथ कारे करने का अवसर मिला वर्ष 1989 में उनका स्थाना अंतर भारतिय अंतरिक्षन उसंदान संगर्ठन इसरो में हुआ यहां वो भारत के सैटेलाइट लॉंच वहिकल प्रियोजना के निदेशक के तोर पर न्यूप्त किये गई थी इसी प्रियोजना के सफलता के पर नाम स्रूप भारत का प्रतम उप्धर है रोहिनी प्रित्वी की कक्षा में वर्ष 1989 में स्थापित किया गया इस रों में शामिल होना कलाम के करियर का सबसे एहम मोर था और जब उन्होंने सैटेलाइट लोंच वेहिकल प्रियोजना पर कारिया रम किया तब उन्हें लगा जैसे वो वही कारिय कर रहे हैं जिसमें उनका मन लगता है 1963 से 64 के दोरान उन्होंने अमेरिका के अंतरिक संगठ नासा की भी यात्रा की परमानु के वेग्यानिक राजा रमना जिनकी देख रेग में भारत ने पहला परमानु प्रिक्षन किया ने कलां को वर्ष उन्होंच चुएतर में पोकरन में परमानु प्रिक्षन देखने के लिए भी भूलाया था सतर और असी के दशक में अपने कारियों और सफलताओं से डोक्टर कलाम भारत में बहुत परसिद हो गए और देश के सबसे बड़े वेग्यानिकों में उनका नाम गिना जाने लगा उनकी ख्याती इतनी बढ़ गई थी के तत कालन परधान मंत्री इंद्रा गांदी ने अपने कैबिनेट के मंजूरी के मिना ही उन्हें कुछ गुप्त प्रियोजना उपर कार्य करने के अन्मोती दी थी भारत सरकार ने मैतवा कांशी इंटी ग्रेटेड गाइडेड मिसाइल डवलप्मेंट प्रोग्राम का प्रारम डाक्टर कलाम के देखरेक में किया वह इस प्रियोजना के मुख कारेकारी थे इस प्रियोजना ने देश को अगनी और पित्वी जैसी मिसाइले दी है जुलाई 1992 से लेकर दिसंबर 1999 तक डोक्टर कलाम परधान मत्री के वेग्यानिक सलाकार उरक्षा नुलसंदान और विगास संगठन DRDO के सचीव थे भारत ने अपना दूसरा परमानु परिक्षन इसी दोरान किया था उन्होंने इसमें एक मैतपुन भूमी का निभाई थी आर्चिंद बरम के साथ डोक्टर कलाम इस परियोजना के समन्य व्यक्त थे इस दोरान मिले मेडिया कवरज ने उन्हें देश का सबसे बड़ा परमानु वेग्यानिक बना दिया वर्श उनिस उठानमे में डोक्टर कलाम ने हिर्दे चिकित सक्सोमा राजु के साथ मिलकर एक कम कीमत का कोरो नरी स्टंट का विकास किया इसे कलाम राजु स्टंट का नाम दिया वेया भारत के राष्टपती इस एक रक्षा वेग्यानी के तोर पर उनकी उपलग्दियों और परसिद्धी के मद्दे नचर एंडिये कि गड़बंडा सरकार ने उन्हें वश दो हजार दो में परधान राष्टपती का उमिदवार बनाया उन्होंने अपने प्रती द्वन्दी लक्ष्मी सैगल को भारी अंतर से प्राजित किया और 25 जुलाई 2002 को भारत के ग्यारवे राष्टपती के रूप में शबत लिया डोक्टर कलामदेश के ऐसे तीसरे राष्टपती थे जिने राष्टपती बनने से पहले ही भारत रदन ने नुवाजा जा चुका था इससे पहले डाक्टर राधा कृष्णन और डॉक्टर जागिर हुसेन को राष्टपती बनने से पहले भारत रदन से समानित किया जा चुका था उनके कार्यकाल के दुरान उन्हें जनता का राष्टपती कहा गया अपने कारेकाल के समापती पर उन्होंने दूसरे कारेकाल की इच्छा भी जताई पर राजनेतिक पार्टियों में से एक राई की कमी होने के कारण उन्होंने ये विचार त्याग दिया बारवे राश्पती परतिभा पार्टिल के कारेकाल के समापती के समय एक बार फिर उनका नाम अग्रे संभावित राश्पती के रूप में चर्चा में था प्रन्तु आम सहेमती नहीं होने के कारण उन्हें अपनी उमुद्वारी का विचार त्याग दिया राश्पती पत से सेवा मुठ्थोने के बाद का समय राश्पती पत से सेवा मुठ्थोने के बाद टोक्टर कलाम शिकषन लेखन, मार तरशन और शोज जैसे कारियों में व्यास्त रहे और भारतिय परबंदर संस्थान, शिलोंग भारतिय परबंदर संस्थान, एमदाबाद भारतिय परबंदर संस्थान, इंदोर जैसे रसंस्थानों से विजिटिंग प्रोफेसर के तोर पर जुड़े रहे। और अन्ना इन्वेस्टी में सुचना प्रधोगी की भी बढ़ाया था। कलाम हमेशा से देश के युवाव और उनके भविश्य को बहतर बनाने के बारे में बात दे करते थे। इसी संबन से उन्होंने देश के युवाव के दिए What Can I Give पहल की शुरुवात भी की जिसका उदेश भरष्टा पचार का सफाया है। देश के युवाव में उनकी लोग पुरियता को देखते हुए उन्हें दो बार 2003 और 2004 MTV Youth Icon of the Year Award के लिए मनोनित भी किया गया था। वज 2011 में परदर्शित हुई हिंदी फिल्म I Am Kalam उनके जीवन से परभावित है। शिक्षन के अलावा, डोक्टर Kalam ने कई पुस्तके भी लिखे जिन में परमुख हैं। इंडिया 2020, A Vision for the New Millennium, Wings of Fire, An Autobiography, Ignited Minds, Unleashing the Power Within India, Mission India, Indomitable Spirit Adi. पुस्कारों समान, देश और समान के लिए किये गए उनके कारियों के लिए डोक्टर Kalam को अनेकों पुस्कारों से समानित किया गया। लगबक 40 विश्विधालर ने उन्हें मादर डोक्रेट की उपादी दी और भारत सरकार ने उन्हें पदम भूशन द्वारा, पदम वी भूशन और भारत के सबसे बड़े नागरी समान भारत रतन से अलेंकरेट किया। मृत्यू सताई जुलाई 2015 को भारतिय परबंदन संस्थान शिलोंग में अथ्यापन कारे के दोरान उन्हें दिल का दोरा पड़ा जिसके बाद करोडों लोगों के प्रिया और जैदे डोक्र अब्दुल कलाम पर लोग सिधार गए। दोस्तों अगर आपको इंसे रिलेटेड हमसे कुछ और भी जानना है तो आप कमेंट बोक्स में कोशन डालतर हमसे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो।